हम ब्रम्ह चारडी रूप की भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप को ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं हम ब्रम्ह चारडी रूप की भगतों कथा सुनाते हैं, पावन कथा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप को ध्याते हैं, हम कथा सुनाते हैं नोरातों का त्योहार भगतों को लगाएं पार ब्रम्ह चारडी का मतलब तो तपकी चारडी हैं भगतों को अपनी माता यह पार तारडी हैं राजा दक्ष प्रजापति के घर पूर्व जन्म था हुआ बोले नातिक संग किया था माता सतीने विवाह लेकिन दक्ष न यक्ग में कर दिया भोले का अपमान हवन कुंड में कूद के दे दी माता सतीने जान फिर तो ही माले के घर में यह पुत्री बन आई पारवती गौडा और सैल की पुत्री कहलाई दर्शन करने इनके नारद जी चले आते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नोजाते में इसके रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नो रातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नारद जी ने आकर के माता को किया नमन बोली गौरा मुनिवर क्या है आने का कारन नारायन नारायन कर वो लगे हैं फिर मुसकाने बोले मैं क्या बतलाओं मा आप तो सब कुछ जानें जानता हूं मैं सिवसंकर को आपने वरना है बड़ा कठिन तप लेकिन इसके लिए तो करना है करके घोर तपस्या आप सिवसंकर को पाओगी तपका आचरन करने वाली माता कहलाओगी इतना कहकर नारद जी तो लोट ही जाते हैं पावन कठा सुनाते हैं दूजे नौराते में इसके रूप कुध्याते हैं हम कठा सुनाते हैं नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नो रातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार इनके पिता को हो गए इनके विवाह की चिंता पार्वती का खोजन वर एक पंडित को भेजा दसो दिसाओं में वह पंडित घूमके आया है कोई योग वर पार्वती के लिए ना पाया है बोली पार्वती है पंडित जाओ तुम के लाज सुसंकर है मेरा वर जो करता वही निवाज कहने से गवरा के पंडित है कैलास पे आये देखा के एक योगी बैठा वहां पे ध्यान लगाए देखके बूढे बाबा को पंडित घब राते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नोराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नोरातों का त्यों हार भगतों को लगाए पार फिर पंडित ने जा करके हैं सुको किया नमन भोले सुहे पंडित बतलाओं आने का कारण बोला पंडित राजा हिमाले के यहां से मैं आया पुत्री पारवती का विवाह आपसे करना चाहा जिद है पारवती की विवा बस आपसे करना है बड़ा घोर तप पड़ जाए चाहे उनको करना है बैठ गई है तप करने जब तक आप ना माने अंतर यामी हो खुद ही भोले आप सब जाने अब माता की तप की कहानी तुम्हें सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नवराते में इसके रूप को धाते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्यूहार भगतों को लगाए पार नवरातों का त्यूहार भगतों को लगाए पार जानत थी मागावरा ऐसे स्यू ना मानेंगे इसलिए वो करने तपस्या गई है जंगल में बैठ गई वह धाने लगा कर स्यू ही स्यू धाए कई हजारों वर्सों तक बस कंद मूल फल खाए कंद मूल फल छोड़ दिये फिर खाए पत्ते बेल मा की महि मामा ही जाने कैसा जब है खेल पेड से तूटे सूखे पत्ते खाने लगी माता घोर तपस्या इनके जैसी कौन है कर पाता देख के ब्रह्मा विष्णू चिन्ता में पड़ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नौराते में इसके रूप को ध्याते हैं नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नौरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार सूखे पत्ते खाने से पड़ा इनका नाम अपरणा ठान लिया था माताने बस सिवको है वरना ऐसा घोर तप करने से हुई इनकी काया जर जर रही अटल अपने निश्चे पे रही घोर तप कर फिर तो माने खाने छोड़ दिये सूखे पत्ते भी बोले ब्रम्हा विजणू यह संभो है आप से ही ऐसे घोर तपस्या आज तक कोई ना कर पाया ब्रम्ह चारणी नाम मात का तब ही कहलाया भोले नाथ को हम विवाह के लिए मनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नवराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार हुई तपस्या पूरी आप की लोट के घर जाओ है वरदान कि स्यू संकर को पती रूप में पाओ फिर दोनों आए कैला सिप स्यू संकर को मनाने भोले तो भोले हैं इनकी माया यही है जाने खत्म हुआ है भोले अब तो बरसों का इंतजार करो विवाह अब पारवती से जग का हो उत्धार कहने लग की भोले जैसी आपकी है इच्छा आज्या आपकी सपने में भी टाल नहीं सकता ब्रम्हा विश्णू के कहने से मान वो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नवराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार ब्रम्ह चारणी रूप में माने ऐसा किया घुर तप इस स्रिष्टी में ऐसी तपस्या किसी ने ना की अब तक तपका आचरन करने वाली ये ही माता है ब्रम्ह चारणी रूप का जो भी ध्यान लगाता है त्याग और तप में लगता मन उनका भटके ना कठिनाई जो कुछ आए तो शक्ति देती मा दूजे नो राते में इनके रूप को ध्याते हैं शक्ति दायन माता से वो शक्ति पाते हैं भक्ती पथ से अपने मन को ना भटकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं दूजे नो राते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नो रातों का त्योहार भग्तों को लगाए पार अपने हर एक जन्म में माने सुको पाया हैं कभी सती कभी पारवती का रूप बनाया है आदी सकती है माता ये जग को तारने वाली यही सारदा यही है लक्षमी और यही है काली नो रातों में नो दुरगा की पूजा की जाती हैं दूजे रूप में माता प्रम्ह चारण कहलाती हैं बाए अंग विराजे सूंके करती सेर सवारी भगतों को माहर एक रूप में लगती है प्यारी धन्य भाग भगतों के दर्शन से हो जाते है पावन कथा सुनाते हैं दूजे नवराते में इनके रूप कुध्याते हैं हम कथा सुनाते हैं नवरातों का त्योहार भगतों को लगाए पार ब्रम्ह चारणी रूप की जो भी करते हैं भक्ती कथिन परिष्थितियों से निपटने की मिलती शक्ती हे मातारानी देना बस इतना असिर्वार भूलू ना कभी नाम तुम्हारा मुझे रहे सदयार हंस राजरिल हन माता तेरी शरन में है आया अपनी क्रिपादरिष्टी की बस रखना तुम छाया डी अस पाले ने महिमा ब्रम्ह चारणी की है गाई फोजी सुरेस की कलम से निकली है ये कविताई सुनकर महिमा भक्ति भाओं में सब बह जाते है पावन कथा सुनाते है तुझे नवराते में इसके रूप को ध्याते हैं हम कथा सुनाते है नवरातों का तुहार भगतों को लगाए पार